इस वीडियो में हम पढ़ेंगे laski का संप्रभुता सिद्धांत या फिर laski के संप्रभुता संबंधी विचार। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं संप्रभुता क्या होती है। संप्रभुता राज्य की ऐसी सर्वोच्च शक्ति होती है जिसके माध्यम से राज्य अपने नागरिकों के जीवन पर नियंत्रण रखता है, नागरिकों से आदेशों का पालन करवाता है और दूसरे राज्यों से संबंध स्थापित करने में स्वतंत्र होता है। तो संप्रभुता क्या होती है कि संप्रभुता राज्य की ऐसी सर्वोच्च शक्ति होती है जिसके माध्यम से राज्य अपने नागरिकों पर नियंत्रण रखता है और दूसरे राज्यों के साथ संबंधों को स्थापित करने में स्वतंत्र होता है। संप्रभुता की यह परिभाषा एकल संप्रभुता को प्रदर्शित करती है। तो हमने जो ये संप्रभुता का अर्थ पढ़ा है यह एकल संप्रभुता होती है। एकल का मतलब एक ही जगह पर केंद्रित हो जाना। तो एकल संप्रभुता यह मानती है कि संप्रभुता केवल राज्य में केंद्रित होती है। laski एकल संप्रभुता का विरोधी और बहुलवादी संप्रभुता का समर्थक है। तो जो laski है वह एकल संप्रभुता का विरोध करता है और बहुलवादी संप्रभुता का समर्थन करता है। बहुलवादी संप्रभुता का मतलब होता है कि संप्रभुता केवल राज्य में निहित नहीं है बल्कि राज्य के साथ-साथ अन्य समुदायों में भी निहित होती है, जबकि एकल संप्रभुता यह मानती है कि संप्रभुता केवल राज्य में निहित होती है। तो जो laski है वह एकल संप्रभुता का विरोधी है और बहुलवादी संप्रभुता का समर्थक है। laski के बहुलवादी संप्रभुता के विचारों को निम्न बिंदुओं के माध्यम से समझा जा सकता है। तो अब देखते हैं कि laski के बहुलवादी संप्रभुता के महत्वपूर्ण बिंदु कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहला है समाज तथा राज्य। laski समाज और राज्य को एक नहीं मानता। वह राज्य और समाज में अंतर स्पष्ट करते हुए कहता है कि राज्य मानव की समस्त गतिविधियों पर नियंत्रण नहीं रखता। राज्य तथा समाज में अंतर है।
राज्य सामाजिक व्यवस्था के मूल तत्वों को निश्चित करता है, लेकिन यह सामाजिक व्यवस्था का समरूप नहीं है। यानी कि जो राज्य है वह सामाजिक व्यवस्था के, जो सामाजिक व्यवस्था का आधार है उसको निश्चित करता है, लेकिन यह समाज के समतुल्य नहीं है। यानी कि राज्य अलग है और समाज अलग है। इस प्रकार लास्की के ये विचार हॉब्स तथा ऑस्टिन के विचारों के विपरीत हैं। तो जो ऑस्टिन और हॉब्स हैं वे समाज और राज्य दोनों को एक मानते हैं, लेकिन लास्की समाज और राज्य को एक नहीं बल्कि अलग-अलग मानता है। दूसरा पॉइंट है राज्य पूर्ण निरंकुश नहीं। लास्की के अनुसार इंग्लैंड में संसद को असीम सत्ता से युक्त माना जाता है। असीम का मतलब होता है असीमित। तो इंग्लैंड में संसद को असीमित सत्ता से युक्त माना जाता है, लेकिन व्यवहार में संसद ऐसा कोई कानून नहीं बना सकती जो सुस्थापित परंपराओं के विरुद्ध हो। ऐसे बहुत से उदाहरण हैं जब राज्य को समुदायों की संगठित शक्ति के सामने झुकना पड़ा। निरंकुश शासकों के ऊपर भी नैतिक तथा व्यवहारिक बंधन होते हैं। तो दूसरा पॉइंट क्या है कि लास्की मानता है कि राज्य पूर्ण निरंकुश नहीं हो सकता, बल्कि उसके ऊपर परंपराओं का नियंत्रण होता है। तीसरा पॉइंट है सीमित संप्रभुता। किसी भी राज्य को अनुत्तरदायी बन जाने का अधिकार नहीं दिया जा सकता। समय समय पर चुनाव होते रहने चाहिए ताकि जनता को सरकार की सफलताओं और विफलताओं का मूल्यांकन करने का अवसर मिल सके। यानी कि समय समय पर यदि चुनाव होंगे तो कोई भी सरकार निरंकुश नहीं बन पाएगी। यदि सरकार ने सफलतापूर्वक कार्य किया है तो जनता फिर से उस सरकार को चुन लेगी, लेकिन यदि सरकार विफल रही है तो जनता किसी दूसरी सरकार को चुन लेगी। तो इस प्रकार सरकार सीमित संप्रभुता का प्रयोग करती है। किसी भी राजनीतिक दल को सदैव सत्ता में रहने का अधिकार नहीं दिया जा सकता। लास्की का मानना है कि शक्ति सदाचारी लोगों को भी भ्रष्ट कर देती है। यानी कि सरकार के पास असीमित संप्रभुता या निरंकुश शक्ति नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जब व्यक्तियों को निरंकुश शक्ति मिल जाती है तो अच्छे लोग भी भ्रष्ट हो जाते हैं।
सरकार के केवल वे ही कार्य उचित माने जाएंगे जो जनता के अधिकारों की रक्षा करते हों। तो ये हो गया तीसरा पॉइंट, सीमित संप्रभुता। चौथा पॉइंट है राज्य तथा अन्य ऐच्छिक समुदाय। लास्की मानव समाज में राज्य के साथ साथ अन्य ऐच्छिक संस्थाओं की उपस्थिति आवश्यक मानता है या फिर स्वाभाविक मानता है। यानी कि लास्की कहता है कि जिस प्रकार समाज में राज्य होता है उसी प्रकार समाज में अन्य संघ या अन्य समुदाय भी स्वाभाविक रूप से होते हैं। मानव समाज में अपने विभिन्न आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए रहता है, यानी कि जो मानव है वह समाज में इसलिए रहता है ताकि उसकी जो विभिन्न प्रकार की आवश्यकताएं हैं उनकी पूर्ति हो सके। अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए मानव का विभिन्न समुदायों से जुड़ना स्वाभाविक है। इन समुदायों का महत्व राज्य से कम नहीं है। ये समुदाय मनुष्य के लिए उतने ही आवश्यक हैं जितना कि राज्य आवश्यक है। यानी कि व्यक्ति अपनी विभिन्न प्रकार की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए अलग-अलग समुदायों से जुड़ा रहता है, इसलिए इन समुदायों का महत्व भी राज्य के बराबर ही होता है। अब आगे देखते हैं, ये समुदाय राज्य से केवल इसलिए भिन्न हैं कि ये अपने सदस्यों को भौतिक या शारीरिक दंड नहीं दे सकते हैं। राज्य भी एक समुदाय से अधिक नहीं है। यानी कि जिस प्रकार समाज में अनेक प्रकार के समुदाय होते हैं उसी प्रकार राज्य भी एक समुदाय है, लेकिन जो राज्य है और दूसरे समुदाय हैं उनमें यह अंतर होता है कि राज्य व्यक्तियों को शारीरिक या भौतिक दंड दे सकता है, लेकिन अन्य समुदाय अपने व्यक्तियों को शारीरिक दंड नहीं दे सकते हैं। इसके अलावा जो राज्य होता है उसकी सदस्यता व्यक्ति के लिए अनिवार्य होती है। अब देखते हैं पांचवा पॉइंट। पांचवा है कानून केवल राज्य का आदेश नहीं। ऑस्टिन के अनुसार कानून राज्य का आदेश मात्र है। तो ऑस्टिन क्या कहता है कि राज्य जो भी आदेश देता है वही कानून बन जाते हैं, लेकिन लास्की इस धारणा को स्वीकार नहीं करता।
लास्की के अनुसार ऑस्टिन का सिद्धांत निरंकुश राजतंत्र की याद दिलाता है। आधुनिक लोकतांत्रिक देशों में कानून का पालन करना केवल जनता के लिए ही नहीं बल्कि उन लोगों के लिए भी आवश्यक है जिन्होंने कानूनों का निर्माण किया है। इसके अतिरिक्त बहुत से कानून रीति रिवाज पर भी आधारित होते हैं। तो इसका मतलब है कि लास्की मानता है कि जो राज्य के आदेश हैं वे कानून नहीं होते हैं, बल्कि कानून उचित प्रकार से बनाए हुए होने चाहिए। इसके अलावा जो कानून होते हैं उनका पालन करना केवल जनता के लिए ही आवश्यक नहीं है, बल्कि उन लोगों के लिए भी आवश्यक है जिन्होंने उन कानूनों का निर्माण किया है। तो ये हो गया हमारा पांचवा पॉइंट। अब देखते हैं छठा पॉइंट। छठा है समाज का स्वरूप संघात्मक, इसलिए सत्ता भी संघात्मक होनी चाहिए। तो जो ये लास्की का ये स्टेटमेंट है, ये वाक्य है कि समाज का स्वरूप संघात्मक होता है इसलिए सत्ता भी संघात्मक होनी चाहिए, ये वाक्य बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। अनेक बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि इस वाक्य का क्या अर्थ है। तो संघात्मक का मतलब होता है शक्तियों का बंटवारा कर देना। एक होता है एकात्मक, एक होता है संघात्मक। तो एकात्मक का मतलब होता है शक्तियों का एक जगह पर केंद्रीकरण हो जाना, और संघात्मक का मतलब होता है शक्तियों का विभाजन कर देना। तो अब इसमें देखते हैं, ये थोड़ा सा बड़ा पॉइंट होगा क्योंकि बहुत प्रसिद्ध वाक्य है, इसलिए इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे। मनुष्य की अनेक आवश्यकताएं होती हैं, इन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए वह राज्य के साथ-साथ अनेक संघों व समुदायों का निर्माण करता है। तो जो मनुष्य है उसकी अनेक प्रकार की आवश्यकताएं होती हैं और इन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए मनुष्य राज्य के साथ-साथ अनेक प्रकार के समुदायों का निर्माण भी करता है। राज्य बहुत से समुदायों में से एक है, इसलिए केवल राज्य की भक्ति से काम नहीं चल सकता। मनुष्य की अन्य समुदायों के प्रति भी वफादारी होती है। इस प्रकार के समुदाय मनुष्यों के लिए उतने ही प्राकृतिक और स्वाभाविक हैं जितना कि राज्य। यानी कि व्यक्ति के लिए राज्य के साथ-साथ अन्य समुदाय या अन्य संगठन भी महत्वपूर्ण होते हैं।
प्रत्येक मनुष्य की विभिन्न इच्छाएं होती हैं तथा कोई भी समुदाय उसकी सभी इच्छाओं की पूर्ति नहीं कर सकता, इसलिए मनुष्य विभिन्न समुदायों से जुड़ा रहता है। यानी कि जो समाज में समुदाय होते हैं उन समुदायों में से केवल कोई भी एक समुदाय मनुष्य की सभी इच्छाओं की पूर्ति नहीं कर सकता है, इसलिए मनुष्य अपनी विभिन्न प्रकार की इच्छाओं की पूर्ति के लिए अलग-अलग समुदायों से जुड़ा रहता है। लास्की के अनुसार समाज का स्वरूप संघात्मक है, अर्थात समाज विभिन्न प्रकार के समुदायों से मिलकर बना होता है। जो जो समुदाय मनुष्य के हितों की पूर्ति करते हैं वे मनुष्य से निष्ठा की मांग करते हैं। यानी कि लास्की कहता है कि समाज का स्वरूप संघात्मक है, इसका मतलब है कि समाज विभिन्न प्रकार के समुदायों से मिलकर बना होता है और जो जो समुदाय मनुष्य के हितों की पूर्ति करते हैं वे समुदाय यह चाहते हैं कि मनुष्य राज्य के साथ साथ उनके प्रति भी निष्ठा भाव रखे या भक्ति भाव रखे। अब आगे देखते हैं इसी पॉइंट में, यह संभव है कि मनुष्य को अनेक बार यह लगे कि उसका समुदाय जो कुछ कह रहा है वह राज्य के आदेशों की अपेक्षा ज़्यादा संगत है। मनुष्य एक नैतिक प्राणी है और इसलिए जरूरी नहीं है कि वह राज्य की आज्ञा का पालन करे। तो लास्की कहता है कि मनुष्य को अनेक बार यह लग सकता है कि राज्य की बजाय जो उसका दूसरा समुदाय है वह ज़्यादा अच्छी बातें कह रहा है, तो इसलिए मनुष्य के लिए आवश्यक नहीं है कि वह राज्य की आज्ञा का पालन करे, बल्कि वह अपने दूसरे समुदायों की आज्ञा का पालन कर सकता है। अब आगे है, लास्की के अनुसार राज्य को मनुष्यों से निष्ठा की मांग करने का अधिकार तभी हो सकता है जब वह जनता के हितों के अनुसार कार्य करे। राज्य की शक्ति अन्य समुदायों से बढ़कर नहीं हो सकती है।
लास्की के शब्दों में चूंकि समाज का स्वरूप संघात्मक है, इसलिए सत्ता का स्वरूप भी संघात्मक होना चाहिए। यानी कि समाज में केवल राज्य ही नहीं होता है, बल्कि राज्य के अलावा अनेक प्रकार के संघ होते हैं, अनेक प्रकार के समुदाय होते हैं, इसलिए शक्तियों का विभाजन किया जाना चाहिए। राज्य के साथ साथ अन्य समुदायों में भी शक्ति होनी चाहिए। तो इसलिए लास्की कहता है कि समाज का स्वरूप भी संघात्मक है, इसलिए सत्ता का स्वरूप भी संघात्मक होना चाहिए। तो ये हो गया हमारा छठा पॉइंट। अब देखते हैं सातवां और लास्ट पॉइंट। सातवां है सत्ता का विकेंद्रीकरण। देखो, एक होता है विकेंद्रीकरण, एक होता है केंद्रीकरण। केंद्रीकरण का मतलब होता है सभी शक्तियां एक जगह पर केंद्रित हो जाएं, और विकेंद्रीकरण का मतलब होता है शक्तियों का बंटवारा कर देना। लास्की के अनुसार सत्ता का विकेंद्रीकरण लोकतंत्र की पहली शर्त है। विकेंद्रीकरण के दो पहलू हैं। प्रथम, शक्तियों का पृथक्करण। और शक्तियों का पृथक्करण क्या होता है, ये हमने अमेरिका के संविधान में पढ़ा था। तो शक्तियों का पृथक्करण होता है कि विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका तीनों अलग-अलग रह करके अपना अपना कार्य करें। तो यहाँ पर देखते हैं शक्तियों का पृथक्करण क्या लिखा हुआ है, अर्थात कानून बनाने, उनको लागू करने तथा उनकी व्याख्या करने की शक्तियां किसी एक ही संस्था में निहित न हो। तो शक्ति पृथक्करण का मतलब क्या होता है कि कानून बनाना, कानून को लागू करना और कानून की व्याख्या करना, इन तीनों प्रकार के कार्य अलग-अलग संस्थाओं द्वारा किए जाने चाहिए। यानी कि विधायिका अपना अलग कार्य करे, कार्यपालिका अपना अलग कार्य करे और न्यायपालिका अपना अलग कार्य करे। दूसरा, प्रादेशिक विकेंद्रीकरण अर्थात संघीय शासन की स्थापना करना। और संघीय शासन का मतलब होता है केंद्र सरकार और राज्य सरकारों में शक्तियों का विभाजन कर देना। इसके अलावा स्थानीय स्वशासन की संस्थाओं को भी मजबूत किया जाना चाहिए। तो ये हो गए हमारे लास्की के संप्रभुता संबंधी विचार। तो जो लास्की है वह एकल संप्रभुता का विरोधी है और बहुल संप्रभुता का समर्थक है।